दोस्तों, क्या आपके भी फ़ोन में आपका जो डायलर एप्लीकेशन है यहाँ पर आपका कॉन्टेस्ट कोई भी शो नहीं हो रहा है? यानी कि जब आप अपने डायलर को ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद अपने कॉन्टेस्ट पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर इस तरीके से पेज आता है और जब आप यहाँ पर टर्न ऑन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका कोई भी आपका कॉन्टेस्ट नंबर शो नहीं होता है। तो अपने फ़ोन के अंदर, phone dialer के अंदर ये problem को आप कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे आपका सारा का सारा जो आपका कॉन्टेस्ट नंबर है वो आपको देखने को मिलेगा या आपके फ़ोन में शो होगा, तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखते रहिए। इस वीडियो के अंदर हम आपको इसी के बारे में बताने वाले हैं। अगर आपके phone dialer में डायलर में जाने के बाद आपके डायलर में कॉन्टेस्ट पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपका कोई भी कॉन्टेस्ट नंबर शो नहीं होता है, कोई भी आपको नंबर देखने को नहीं मिलता है जिस नंबर को आपने सेव करके रखा है। तो इस problem को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर दो स्टेप कंप्लीट करना है, उसके बाद सारा problem सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले क्या करना है कि आपको चले जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपका फ़ोन का सेटिंग आ जाएगा। यहीं पर आपको एक एप्लीकेशन मिलेगा, यानी कि एप्लीकेशन के नाम का सेटिंग मिलेगा, जिसे कहते हैं ऐप या ऐप मैनेजमेंट या मैनेज ऐप्स। कोई भी आपके फ़ोन में सेटिंग हो सकता है, आपको उसे ओपन कर लेना है। तो हमारे फ़ोन में ऐप्स के नाम से है, उसके बाद मैनेज ऐप्स मिल जाएगा, आपको इस पर टच करना है। टच करने के बाद इस तरीके से आपके सामने पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको देख लेना है कि आपका जो phone dialer है वो आपका कहाँ पर है। अगर आपको नहीं मिलता है तो आप यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करेंगे और फ़ोन आप यहाँ पर सर्च करेंगे तो आपका वही फ़ोन आ जाएगा। आपको इस पर टच करना है। टच करने के बाद यहाँ पर आ जाएगा परमिशन, आपको इस पर टच करना है। इस पर टच करने के बाद नीचे आ जाएंगे, यहाँ पर मिलेगा कॉन्टेस्ट, तो आपको अपने कॉन्टेस्ट का परमिशन आपको इसे यहाँ से अलाउ करना है। उसके बाद यहाँ से बैक आ जाइए। जैसे आप यहाँ से बैक आ जाएंगे, इतना काम करने के बाद अब आपका सारा problem फिक्स हो जाएगा। अगर बाई चांस आपका अभी भी problem फिक्स नहीं होता है तो आपको यहाँ पर दूसरा स्टेप पे फॉलो करना होगा। इसके लिए आपको क्या करना है, फिर से आपको इस पर सर्च बार पर क्लिक करना है और फ़ोन आपको फिर से सर्च कर लेना है। जैसे आप फ़ोन सर्च करेंगे तो आपके सामने फ़ोन वही एप्लीकेशन आ जाएगा, इस पर आपको टच करना है। टच करने के बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगा स्टोरेज के नाम से, आपको इस पर टच करना है। टच करने के बाद यहाँ पर मिलेगा क्लियर डेटा, आपको इस पर क्लिक करना है और क्लियर ऑल डेटा आपको कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, ओके कर देंगे, यहाँ से आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होता है। उसके बाद बैक आ जाएंगे और यहीं पर आपको एक और देखने को मिल रहा है फ़ोन सर्विस, आपको इस पर टच करना है। टच करने के बाद आपको स्टोरेज पर क्लिक करना है और क्लियर डेटा पर क्लिक करना है और क्लियर ऑल डेटा कर देना है। जैसे आप इतना काम कर देते हैं, ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद यहाँ से बैक आ जाइए। बैक आने के बाद अपने प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर आप सर्च बार पर क्लिक करेंगे फ़ोन और उसके बाद बाय गूगल। जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे फ़ोन बाय गूगल, तो हम यहाँ पर सर्च करते हैं फ़ोन बाय गूगल, तो आपके सामने वही एप्लीकेशन आ जाएगा जो आपके फ़ोन में है। तो आपको इस पर टच करना है। अगर इसमें कोई अपडेट आया हुआ है तो यहाँ से आप अपडेट करेंगे। उसके बाद आप इसे ओपन करिए। जैसे आप इसे ओपन करेंगे, जो आपको परमिशन मांगे आपको परमिशन दे देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर रिसेंट पर क्लिक करना है तो आपके सारे रिसेंट नंबर शो हो जाएंगे। उसके बाद कॉन्टेक्ट पर क्लिक करेंगे, आपके सारे के सारे यहाँ पर कॉन्टेक्ट शो होना स्टार्ट हो जाएंगे। जैसा कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि हमारे फ़ोन के सारे के सारे कॉन्टेक्ट नंबर यहाँ पर शो होना स्टार्ट हो चुके हैं। तो कुछ इस तरीके से अपनी इस problem को आप सॉल्व कर सकते हैं अपने फ़ोन में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।